हलो स्टुडेंट आज हम जनरल इंगलिश कर रहे हैं जहां है पेज नमर 2929 दे आर अब दे आर का कंसेप्ट समझे उससे पहले हमने पास में कुछ लिखा है वो अंडरस्टेंड कराएं सिंग्यूलर अब सिंग्यूलर यानि कौन I, you, he, see, it यह लोग सारे कितने हैं only one उसके स सामने बहुत सारे हम सब खड़े हैं तो we use करेंगे, okay? you यानि आप अपके ले और यहां प्लूरर्स का you देखो तो वह वन से ज्यादा लोग आप खड़े हो तो में you, are बोलूंगी, okay? उसके बादे कि he, see, it यहां one boy, one girl and one things, okay? उसके सामने अगर one से ज्यादा बोई, one से ज बोलूर्स करें, they is the plural of the, of he, see and it, okay? he, see, it का plural form क्या है? they, now see here, read the sentences under the pictures given on the left hand side, आपके left hand side है, pictures and sentences उसको क्या करो? read करो, write the appropriate sentences under the pictures on the right hand side, यानि right side जो पिच्चर दिये है, उसको understand करना है और properly आपको लिखना है, okay? now we do practice, first number देखे, see is a nurse, यह कौन है? nurse है, कितनी nurse है, only one, इसले क्या है, see is a nurse, this is a singular form है, अभी देखो, see का क्या हो गया? they, this क्या हो गया? are, और अ तो निकल है जाएगा, क्योंकि वन से ज्यादा nurse है, तो nurses, and you are as, see, पिच्चे लगा है as, they are nurses, now second, it is a horse, यह horse कितना है? only one है, it is a horse, यहां क्या लिखेंगे? यह वन से ज्यादा है तो, they are horses, पिच्चे एस लगाया, इसके बादे को, he is a green grocer, यह कौन है? green grocer, अभी का क्या हो गया? they, इसका क्या हो गया? are, and green grocer का क्या हो गया? green grocers, वन से ज्यादा है, इसके बाद देखें, phone number, he is a washerman, यह एक ही washerman है, तो, यहां क्या किया? he is a washerman, उसके बाद यहां देखो, वन से ज्यादा है, तो, हम क्या करेंगे? he का, they, is का, are, and washerman का, washerman, m-e-n हो गया, ओके? washerman में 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 आता है, एक है, तो, देखो, यह है न, यहां क्या किया हमने, they are washerman, ओके? उसके बाद देखो, यहां one boy है, क्या बता रहा है? it is my book, वो क्या बता रहा है? यह मेरी book है, लेकि यहां देखो, वन से ज़्यादा book है, तो, क्या करेंगे? it का, they किया, इसका, are किया, they are my books, ओके? वन से ज़्यादा है, तो, हम क्या बोलेंगे? they are my books, उसके बाद यहां देखो, she is a dancer, only one है, she is a dancer, तो, यहां क्या करेंगे? वन से ज़्यादा है, तो, they are dancers, ओके स्टुड़न, किस तर से singular का प्लूरस हुआ, वो understand करो, और write करो, okay? have a nice day